Paper कैसा आएगा, मैं बात कर रहा हूं CBCS वाले बच्चों का। अब बहुत सारे बच्चों को यही नहीं पता कि CBCS क्या है। क्रेडिट बेस्ड चॉइस सिस्टम आया था, निकाला दिल्ली यूनिवर्सिटी वालों ने। मैं और मैं बहुत ही मैं इससे बोल सकता हूँ श्योरिटी, जो एनईपी भी है ज़्यादा दिन नहीं चलने वाला इनका। इन्होंने सिलेबस वगैरह डाल तो दिया है लेकिन संभल नहीं रहा। मैं इतना बोल सकता हूँ कि एनईपी ज़्यादा दिन नहीं चलेगा, एनईपी को भी ये बदल देंगे। ये ये एक चीज़ों पे बिल्कुल भी नहीं टिक रहे du वाले। सबसे पहले एनुअल मोड था, एनुअल को इन्होंने एनुअल मोड में भी पता ही क्या लेके आए थे, ये चार साल की ग्रेजुएशन करेंगे हम, ये कराएंगे वो कराएंगे ऐसे कराएंगे वैसा कराएंगे, कुछ नहीं हुआ, चार साल वाला बंद हो गया। CBCS लेके आए सेमेस्टर वाला, वो भी बंद कर दिया। एनईपी लेके आए, वो भी अब देखना कुछ दिनों के अंदर ही बंद हो जाएगा वो भी, क्योंकि इनको पैटर्न ही समझ में नहीं आ रहा कि बच्चों से क्या पूछना है क्या करवाना है, क्लियर विजन नहीं है। CBCS वालों का question number one, question number one जो कि बनेगा यूनिट नंबर वन से, यूनिट नंबर वन से। सर यूनिट नंबर वन में क्या है सर? शेयर कैपिटल है, बाय बैक है, बोनस है, और बोनस के साथ redemption of preference share capital है, डिबेंचर है, डिबेंचर में इशू और रिडेम्पशन दोनों आ जाता है, और इसॉप है, ठीक है ना। ये सारे के सारे चैप्टर बना, इसके अंदर वो चैप्टर, कुछ चैप्टर, एक चैप्टर नहीं है, कौन सा? अंडरराइटर, अंडरराइटर इसमें नहीं है, ठीक है। हाँ, ऑनर्स के अंदर अंडरराइटर आता है। इसमें से एक क्वेश्चन बनेगा, सेम बनेगा कैसे, शेयर कैपिटल अगर मैं बात करूं इन सभी को मिला के एक क्वेश्चन बन जाएगा, और इन दोनों को मिला के एक क्वेश्चन बन जाएगा, इन दोनों के और में आएगा। इनका क्वेश्चन Paper जो बनता है ना CBSE वालों का, पंद्रह नंबर का एक क्वेश्चन आता है, तो फिफ्टीन फिफ्टीन का ये कैटेगरी बनेगा CBCS वालों का। और जो एनईपी वालों का आता है वो कितने का आता है, अठारह नंबर का एक क्वेश्चन आता है। ये फर्क हो जाता है। दूसरे पार्ट की बात करें, question number two, question number two ये इनका यूनिट नंबर टू है, दैट इज फाइनल अकाउंट। तो सर इसके अंदर आपका जो हमारा बनेगा फाइनल अकाउंट, और इसके और में भी उसको फाइनल अकाउंट ही देखने को मिलेगा, इसमें चॉइस नहीं है जैसे कि एनईपी वालों का, तो, तो इसका यूनिट नंबर ये टू हो जाता है आपका, ठीक है। फाइनल अकाउंट यानी फाइनल अकाउंट आपका मस्ट है कि डेफिनेटली आएगा ही आएगा। अब आ जाते हैं question number three. Question number three यानी यूनिट नंबर थ्री बन जाता है आपका, दैट इज ये बनता है कैश फ्लो स्टेटमेंट, और इसके और में भी रहेगा कैश फ्लो स्टेटमेंट। ये यूनिट नंबर रेशो नहीं है उसके अंदर, ये हो गया यूनिट नंबर आपका three. Unit number four, unit number four A part amalgamation और बी पार्ट रिकंस्ट्रक्शन, और में आ जाएगा ए पार्ट एमलगमेशन और बी पार्ट रिकंस्ट्रक्शन।
ये आ गया क्वेश्चन नंबर आपका फोर, ये क्वेश्चन नंबर थ्री था, ये आ गया question number four. Question number four, बहुत बच्चे Exam pattern को लेके रहते हैं कि सर किस तरीके से Paper में क्वेश्चन पूछा जाएगा, कौन से चैप्टर चूज करना है, नहीं करना है। तो मैं इसी बेसिस पे बोलता हूँ ये चैप्टर कर लो, आपके एग्जाम में तो आएंगे ही चाहे किसी नंबर पे आओ। लेकिन बच्चों का है, स्टूडेंट का है कि हमें ये भी जानना है कि सर कौन से क्वेश्चंस आएंगे, कैसे आएंगे। और लास्ट आपका है unit number five, that is holding, और इसमें आएगा फर्स्ट आएगा होल्डिंग, इसके और में भी आएगा होल्डिंग। तो अगर मैं सिलेबस की बात करूं तो कहीं ना कहीं CBCS वालों बच्चों का कम थोड़ा सा सिलेबस, एनईपी वालों का क्या करा, बढ़ा दिया गया, ठीक है। उनके ये चैप्टर्स हैं, क्वेश्चन नंबर वन यहां से डिजाइन होगा, इनमें से किसी एक में से। Question number two final account रहता है, और फाइनल अकाउंट के चॉइस में भी आपको डेफिनेटली फाइनल अकाउंट ही मिलेगा। Unit number three cash flow रहता है, कैश फ्लो के चॉइस में भी क्या मिलेगा, कैश फ्लो ही मिलने वाला है। तो फाइनल अकाउंट और कैश फ्लो तो आप छोड़ ही नहीं सकते, पहली बात, जितने भी दिन बचे हैं। एमलगमेशन रिकंस्ट्रक्शन में जिन बच्चों ने तैयारी अच्छे से नहीं करी तो रिकंस्ट्रक्शन जरूर करके जाएं, भले ही एमलगमेशन छूट जाए। और होल्डिंग लास्ट है, होल्डिंग तो आपका आएगा ही आएगा, सबसे बड़ा चैप्टर आपका पूरे बुक में देखा जाए तो वो होल्डिंग है। तो मैं अगर बात करूं तो जो बच्चे CBCS वाले हैं, एक तो उसको कौन-कौन से चैप्टर नहीं छोड़ने चाहिए, एक तो ये नहीं छोड़ना चाहिए, एक ये नहीं छोड़ना चाहिए, एक रिकंस्ट्रक्शन नहीं छोड़ना चाहिए, इसमें से डिबेंचर वाला नहीं छोड़ना चाहिए उसको, इसॉप नहीं छोड़ना चाहिए, और साथ के साथ होल्डिंग देखो लास्ट ऑप्शन है, बड़ा चैप्टर है तो छोड़ना तो हालांकि ये भी नहीं चाहिए। बाकी आप इन चैप्टर को तो बिल्कुल भी ना छोड़े, लास्ट में इसको प्रैक्टिस करके आप जाएं। होल्डिंग के अंदर ऐसा कोई इंपॉर्टेंट नहीं है, इसके अंदर आता है माइनॉरिटी इंटरेस्ट, एक क्वेश्चन आ जाएगा थ्योरी प्लस माइनॉरिटी इंटरेस्ट का, और एक क्वेश्चन फुल फ्लेज आ जाएगा जिसके अंदर बैलेंस शीट को कंसोलिडेट करना है। थोड़े से ये टफ इसके अंदर होते हैं चैलेंजेस, इसके अंदर काफी सारे कॉन्सेप्ट हो जाते हैं, बहुत सारी चीजें होते हैं। अगर माइनॉरिटी इंटरेस्ट आपका ठीक आ गया तो ठीक रहेगा, नहीं तो फिर गड़बड़ हो जाता है पूरा का पूरा।